करीओ मैं बनाने जा दीओ कै ऐसे चने की दाल गजाएं। और और यहांदे सकता हैं और और यहां प्रार्थ से पिर सुधी लिए लिखाँ में बारी कटी हुए हरी मिर्च है और एक टुक्ता जिंजर का जिंजर को कदू कस कर लेंगे या चाकू से च्छोटे-च्छोटे पीसस में काट लेंगे इस तरीके से तो जिंजर को इस तरीके से मैंने काट के डाल दिया है चनी की दाल को मिक्सी में, इस तरह के से ना ज्यादा मूटा है इस में डालेंगे लाल मिष्कडर, पोड़र स्रादनसार नमक, धनिया पौडर 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, टर्मरीक पौडर 1 टीस्पून, 1 टीस्पून सौप पौडर, 10 टीस्पून, 1-2 टीस्पून, 1 1-2 टीस्पून, गंग करएंगे, तो प्रण, अब इसका फरा के लिए उपर का डो त्यार करेंगे, तो यह तियार हो गया है परा के लिए अंदर बढ़ने के लिए मसाला चने की ताल की फरे बनाने के लिए एक टोरी में आटा लिया है और चलनी से छान लेंगे चानने के बाद फरे बनाने के लिए इसका डो तेयार करेंगे पहले तो सुखा आटा थोड़ा सा निकाल देंगे आदी कटोरी आटे में डालेंगे स्वादल जाड़ नामक वन टीश्पून आईल आटे का नामक वनन टम्प्रेचर का पानी लेंगे और न जदा गरम लेना है न ठंटा नॉर्मल लेना है और इसका डो तेयार कर लेंगे डो से तो था त्यार करना है ना नहीं पूरी का, तो पराटे के लिए दो तयार करते हैं वैसा ही दो तयार कर लिया है अब अंदर भड़ने के लिए जो मैंने चनी की दाल का पेष्ट तयार किया था इसको अच्छे से फेट लेंगे इसमें डालेंगे गाइस हीम आदा टीसपून इपी जादा कॉंटिटी में आप घीम डालेंगे तो बहुत ही जादा अच्छा होनीगा आपका दो और खुस्पू आई की दालेंगे वन टीसपून ओयल अब इस बच्चे से फेट लेंगे तो फेटने के बाद यह हल्की हो जाती है यह परफेक्ट दो तियार हो गया है परा बनाने के लिए चलते हैं गैस की तरफ गैस हम करेंगे और रखेंगे लोही की कड़ाई आइरन वाली और इसमें डाल देंगे पानी तीन गिलास अब तक यह पानी में खौल आ रही है तब कि आटे से प्ड़िद में जो प्लस होता है बहुत ही अच्छा बनता है इसलिए इसमें आटे में डालने से बहुत ही जाता अच्छी बनने वाले हैं और इसमें डाल देंगे इस तौधनसाल इक चुट्की नमा परा बनाने के लिए लेंगे चकावीलन अब ये टो बनके तयार हो गया है चनी का पीस्ट इसको फेट लेंगे थोड़ा सा और आटे का वीडियो पर्फेक्ट तयार हो गया है अब इसकी लोई तोल देंगे सब्सक्राटा लगा लेंगे बोल कर लेंगे चुकेपे रख लेंगे और इस तरीके से लोई बना लेंगे तो लोई को थोड़ा छोटा ही बनाना है जिससे सबसे रोटी पराठा बनाते हैं पूरी वाले अफ़ार में ले लेंगे तो काटा इसमें डालेंगे और बेल लेंगे तो इस तरीके से मैंने पूरी के आखार में बेली है तो इसी तरीके से एक और बेल लेंगे तो इसमें रख लेंगे तो इसमें रख लेंगे चनी का पेष्ट जो भी डू बनाया था चेकपटा मसालीदार और इसमें तरीके से फोल्ड कर लेंगे और जैसे मौमूद बनाते हैं उसी आकार में इससे मौमूद बना लेंगे तो यह चनी कितार के फ़रे इस तरीके से बन गए है तो आपको फ़रे की वीडियो कैसी लगीगा इस कमेंट में जरू बताईएगा तो बहुत जादा टेस्टी लगते हैं बहुत जादा खौल दो जाएगे बहूं जाएगे तो यह तुश्चा ब debating बन के तयार हो गया है यह तो जाएगे वी कमें छेज़ेते करें OW अब ना लेंगे पहल जाय हैं आपकेम से तरीके साथे इसाले बना लेंगे उससी तरीके सबंदार प भरा या और इसको बिच्चे से गोल कर द कड़ाई में डाल दिया है अब इसमें डालेंगे और बड़ी थाली ले ले लेंगे और इससे टग देंगे जिख सेटे हैं कि इसमें खौल आ गई है और इस तरह के से इसको जड़ाई सब खोल देंगे थाकि बाहर ना निकले अब फरा जो हैं इसकी दिसा चेंज कर देंगे दिसा चेंज करने के लिए इसको पलट देंगे और एक ट्रफ्ट परफेट बन चुके हैं और दूसरी करब इसी तरीके से पलट देंगे वादी साफ़तानी से पल्टेंगे फॉल्ट अवया पानी है तो सारे फरे मैंने इस तरीके से पलट दिये हैं इसका रसा थोड़ा सा पतला लग रहा है तो इसके अपर थोड़ा एक बर एक चुटकी आंटा वाई जाता पतला नायर BIG फ़ाइक बआज़ता है तो दुटकी पहुत भी अनले के कम कियोता भी को तो आप ने कोका थो जबता BILL तो कि मैं जड़ना के बहुत एक के लिए तो भी में करने के लिए तो इस तरीके से बाल पोदक्तित पहाई करने के बार ठीसके एक और शुकने निखिए निखिए कि आप सब्सक्राइब, हम द cotton निखिए को पुख़ांगि उपम्ही कि उखिए लेवाद के शुग है और बयस्मेट के लिए निकालेंगे तो शुग तष्या इसमें परपड खुला चुकिंगे सुगाइज फरवन के तयार हो गए है अब से परंदें में आपके में हुआ है और इसको तरीके से त्यार हो गाए है एक कांटा लेंगे कांटे से इस तरीके से डबा के देखेंगे तो यह पंद चुकी है अगर करने के लिए एक परा लेंगे और इसमे डालेंगे थोड़ा साथा साथ तो यह मैंने सर कर लिया है और चाकू लेंगे चाकू से फ़रा के लिए इस तरीके से कटिंग कर देंगे जोभी शेप देना जाएं क्योंकि गरम है तो इस तलके से गई फ़रा बन के त्यार हो गया है तो यह रहा चटपटा फ़रा इसके उपर डालेंगे तो जो टीश्पून तो कर दो दीश्पून तो आप दे सकते हैं कि फ़रावन के तयार हो गया है और परावन के तयार हो गया है तो आप तेमाटो सास और यह हरी वाली चटनी। बनाती हुँ और टमाटो सॉस और यह फरा बन के तैयार हो गया है तो आपको फरा की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जब बताइएगा अगर ने हैं तो चैनल को मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर किजिए लो तो यह रहा फरा इस तरीके से खाईएगा बहुत ज ज़्यादा साधिस्ट लगता है बहुत ज़्यादा टेस्ट लगता है और चाहे के साथ खाईएगा चाहें तो आप बिदाउट चाहे खाईएगा अभी पूरी वीडियो देखिएगा अब मैं फ्राई वाले फरा बना के दिखाऊंगी तो गैस यह खीले वाले फरे रसे व को अब लोगता है तो अब दीसकते हैं इस तरीके से मैंने जो बखोसी बनाये तो अब इसको फ्राइ करेंगे कलहारने के लिए क्या करेंगे सबसे पहले बखोसी की कटिंग करेंगे इस तरीके से बनाएते हैं थंडे हो गए हैं तो इसकी कटिंग करने के लिए पहले इसको बीच से काट लेंगे तो आप नहीं सकते हैं कि किस बपने हैं बहुत ही जादा टेश्टी लगते हैं बहुत ही जदा सौधिश लगते हैं गीले गबर खाएं वह भी बहुत अच्छी और यह फ्राई वाले भी बहुत अच्छे रखते हैं खाने में तो फटा-फट मैं करूँगी इनको फ्राई और साथ में बनाएंगे चाय के साथ कोई गैस्ट आजाए आपकी तो आप इसको चाय के साथ नास्ता सर्फ कर सकते हैं इस तरीके से मैंने कटिंग कर लिया है बगोसे के जो भी शेव देना चाहें उससे वही शेव से आप काट सकते हैं तो यह रहा है गाइस बगोसे कट के तयार हो गए है यह बगोसे की कट्टे चलते हैं गैस की तरफ तो बगोसे फ्राइब करेंगे गाइस इस तरीके से आप बगोसे बना सकते हैं यह कट्टिंग बगोसे हैं कैस कौन करेंगे इसमें रखिए है मैंने आइरन वाली कड़ाई और इसमें डालाय ओए इसमें डालेंगे एक चुट्की हींग खोलेंगे मसाल दान और मसाल दान से निकालेंगे सामान तो इसमें डालेंगे जीडा एक चुट्की तर्मेरिक पॉडर आधा टी स्पून से कम आधा तो यह पकोसे जो बनाय दे वो इसमें रेटर देंगे बिलकीन काको फ़ीटेट दीदेञान तोस्कियातनों से फ्राइब करना है तो प्यास नाय काकोे के तक बूदम नहीं है आपको अगर फ्राइब by लिकशुरे लिमा टाहने नमक प्यास अफिर लेट का सिर्च देड टालना छाहे है पाउडर, जनिया पाउडर, जनिया पाउडर, छालाएंगे। अब थोड़ा पानी बचा था यो इतमें डाल देंगे। बखोसे बना सकते हैं तो आपकोसे बना सकते हैं बहुत ज्यादा चेश्टी हो तादिश लगते हैं बखोसे बना सकते हैं अगर बखोसे बना सकते हैं अगर आपने दाल पहले से बिगो रखी है तो एक रखने बना सकते हैं चलिए इसको सर्फ करने के लिए एक रिल्ट लेंगे और ये रखे हमने पकोसे सो गई आप देख सकते हैं कि ये चनी की दाल के पकोसे वल्के तयार हो गए हैं और ये हरी चट्नी और इसके साथ रखाए मैंने टमाटो सॉस